Shankar Jaikishan साहब के आज हम आपको चार ऐसे अनरिलीज़ गीतों के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों आप बने रहिए हमारे साथ और वीडियो अंत तक देखिए। छोटा वीडियो है, कोई लंबा वीडियो नहीं है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपके पास हमारी जो भी लेटेस्ट वीडियो है वो तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों तो आप देख रहे हैं chitra cinema talkies. Shankar Jaikishan साहब एक कमाल के संगीतकार थे, बहुत ही बढ़िया संगीतकार थे और ऐसे ऐसे उन्होंने गाने दिए हैं। रफ़ी साहब, लता जी की आवाज़ में ज़्यादा उनके गाने होते थे। मुकेश जी के साथ भी उन्होंने बहुत काम किया है। तो उनके जो गीत थे सदाबहार गीत थे Shankar Jaikishan साहब ने। एक आज हम आपको चार ऐसे नगमे, चार ऐसे गीतों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। Shankar Jaikishan साहब का जो उसमें म्यूज़िक था उन्होंने उन गीतों में दिया था, लेकिन किसी कारणवश वह फिल्म नहीं बन सकी, क्योंकि आपको बता दें कि गाने पहले रिकॉर्ड हो जाते हैं फिल्म के और जो फिल्म की शूटिंग का काम है वो बाद में होता है। तो कई कारण होते हैं कि फिल्म नहीं बनती, रिलीज़ नहीं होती कई बार और डब्बे में बंद हो जाती है। तो ये फिल्म शायद इसके ऊपर गानों के बाद थोड़ा बहुत काम हुआ है, लेकिन उसके बाद बिल्कुल कुछ नहीं इसके बारे में हुआ था। दोस्तों दोस्तों आज हम आपको जिन चार गानों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं वो एक फिल्म Nagina जो 1970 में रिलीज़ होनी थी या बननी थी, उसके ये चार गीत हैं दोस्तों। Tere mere pyaar ka andaz hai nirala, उसमें Asha जी और Kishore Kumar साहब की आवाज़ में ये गीत था, बहुत ही बेहतरीन गीत था। इसमें Hasrat Jaipuri साहब ने गीत को लिखा था और Shankar Jaikishan साहब ने इसका संगीत दिया था। फिल्म में की बात करें तो फिल्म में जो हमने इसकी खोज की है उसमें संजय खान और लीना चंदावरकर इसमें साइन किया गया था, लेकिन फिल्म जैसे आपको बताया कि फिल्म बनी नहीं है। दूसरा गीत है वो उसमें Asha जी की आवाज़ में एक गीत रिकॉर्ड हुआ था, दिल किस किस को दूंगी मैं। जी हाँ दोस्तों, Shankar Jaikishan साहब का संगीत वो होता था जो वो एक अपने ही लेवल का होता था दोस्तों। उसके बाद एक है पहले घुंघटा उठा रे, तो ये लता जी की आवाज़ में ये गीत था।
ये गीत भी दोस्तों हसरत साहब ने ही इसको लिखा था और Shankar Jaikishan साहब का म्यूज़िक था दोस्तों। एक तेरा सहारा तू ही है सपना हमारा, ये भी उसी फिल्म का एक गीत है जिसको लता जी ने गाया था दोस्तों। तो एक और गीत था इसमें, वो थोड़ा उसके बारे में हटके है। उस गीत के बारे में यदि फिल्म रिलीज़ हो जाती तो उसमें जो गायिका हैं उसके नाम के आगे उसके लाइफ का ये डेब्यू सॉन्ग होता दोस्तों। जी हाँ, इसमें Teri Aisi Ki Taisi एक गीत है, वो रानू मुखर्जी और Preeti Sagar ने गाया। रानू मुखर्जी ने तो खैर बहुत ही उससे पहले कई गीत गाए थे और यादगार गीत भी गाए हैं, उनके बारे में भी आपको जानकारी एक अलग वीडियो में देंगे। Preeti Sagar ने ये पहला गीत इस फिल्म में बतौर सिंगर गाया था दोस्तों। Preeti Sagar का उसके बाद जैसे Preeti Sagar के तो जूली फिल्म का जो गीत है माय हार्ट इज़ बीटिंग, उसके बाद तुम्हारे बिना जी ना लगे घर में भूमिका फिल्म का था, ऐसे कई फिल्में और भी हैं, बच्चों के गीत उन्होंने बहुत गाए हैं। और यदि इस फिल्म में ये बन जाती और रिलीज़ हो जाती तो Preeti Sagar का ये डेब्यू कैरियर यहाँ से शुरू होती 1970 से। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी इनके Shankar Jaikishan साहब के संगीत निर्देशक में, क्योंकि उस वो ऐसा टाइम था कि Shankar Jaikishan साहब का जो कैरियर था वो बिल्कुल आखिरी दौर में थे, वो आखिरी मोड़ पे था, ख़त्म होने वाला था उनका कैरियर दोस्तों। तो पता नहीं क्या कारण था ये फिल्म नहीं बनी, तो ये Nagina फिल्म थी ये। तो आपको लिंक गानों के इसमें हम अपने वीडियो में आपको दे देंगे, तो आप एंजॉय कीजिए। और Shankar Jaikishan साहब के जो सुपर डुपर हिट अगर हो सकते थे ये गाने यदि फिल्म बन जाती तो दोस्तों हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।